Hello everyone, sociology classes में आपका स्वागत है। आज Research Methodoloy के अंतर्गत हम स्टैटिस्टिक्स सांख्यिकी के बारे में पढ़ेंगे। इसमें हम माध्यिका निकालेंगे, Median कैसे निकालते हैं उसके बारे में आपको बताएंगे। पिछले वीडियो में जैसे हमने माध्य निकालने के बारे में आपको बताया था, तो हम शुरुआत करते हैं। जब हम माध्य, माध्यिका निकालेंगे, इसको मध्यमान भी कहा जाता है, वो तीन तरीके से निकाला जाता है। तीन विधियां इसमें प्रयोग में लाई जाएगी, खंडित श्रृंखला, अखंडित श्रृंखला और व्यक्तिगत श्रृंखला। तो पहले हम व्यक्तिगत श्रृंखला के बारे में बात करते हैं, जिसको हम इंडिविजुअल सीरीज भी कहते हैं। इसमें माध्यिका कैसे निकालेंगे और इंडिविजुअल सीरीज की पहचान क्या है। तो व्यक्तिगत श्रृंखला में जब हमें माध्यिका निकालनी हो, इंडिविजुअल सीरीज भी हम बोलेंगे, तो फार्मूला क्या रहेगा, एम ई बराबर एन प्लस वन बटा दोवां पद। इसका मतलब क्या होगा, भी एन जो संख्या दी गई है उसमें एक जोड़कर दो से भाग करना है और जितना भी आएगा उसके सामने वाला पद हमारा माध्यिका होगा। दी गई श्रृंखला। और सबसे पहला काम हमें क्या करना है, जो सीरीज दी गई है व्यक्तिगत श्रृंखला की, उस सीरीज को या तो आरोही क्रम में लिखना है या अवरोही, मतलब बढ़ते या घटते क्रम में लिखना है। क्वेश्चन कैसे आएगा अपना वो देखिएगा आप। व्यक्तिगत श्रृंखला में एक संस्था के दस कर्मचारियों की दैनिक मजदूरी इस प्रकार है, इनकी माध्यिका ज्ञात करो। जैसे दैनिक मजदूरी ये दे दी छब्बीस, सत्रह, उन्नीस, पच्चीस, अट्ठाईस, बीस, पचास, सोलह, पच्चीस, सोलह। अब इनका स्टेप पहला, सबसे पहले में व्यक्तिगत सीरीज के अंदर क्या करना, आरोही या अवरोही क्रम में लिखेंगे। जैसे हमने इसको आरोही का मतलब चढ़ते क्रम में लिख दिया, सोलह, सोलह, सत्रह, उन्नीस, ये सीरीज हमने यहाँ तक कंप्लीट कर दी। अब हम फॉर्मूला लगाएंगे। अपना फॉर्मूला क्या है, N plus one by two. तो एन कितना है हमारे पास, दस लिखा था ना ऊपर, कितने परिवार, कुल दस परिवार, तो एन कितना हो गया दस। तो दस प्लस वन बटा दो मतलब ग्यारह बटा दो आया, तो इसका मतलब टोटल हो गया पाँच बट पाँच पॉइंट पाँचवां पद। इस पाँच पॉइंट पाँच का मतलब या तो पाँचवां होना चाहिए या छठवां पद होना चाहिए अपना। तो पाँच पॉइंट पाँच का मतलब पाँच से अगला। तो यदि ये इस तरह से पॉइंट में आ जाते हैं तो जो दिया गया है पाँच और उससे अगला, ये दोनों लेकर इनको जोड़ेंगे तो पांचवा पद प्लस छठवां पद, देखिए पांचवा प्लस पद प्लस छठवां पद को दो से भाग कर देंगे। पांचवा कितना है अपने पास, ट्वेंटी प्लस ट्वेंटी फाइव, इनको जोड़ेंगे तो फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव को दो से डिवाइड करेंगे तो ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव, ये आंसर आ जाएगा अपना। तो व्यक्तिगत श्रृंखला में जब हम इसको निकालेंगे, माध्यिका निकालेंगे, तो आपको सबसे पहले सीरीज को आरोही या अवरोही क्रम में लिखना है, फिर देखना है कितने अंक है, उसको एन प्लस वन करके एक जोड़कर दो से भाग कर देंगे और जो आएगा वही हमारा आंसर होगा।
जैसे देखिएगा आगे यहाँ पर कुल अंक एन कितना है अपने पास, नौ है, तो नौ प्लस एक यहाँ पर हम लिखेंगे नौ प्लस एक, जैसे आप देख पा रहे हैं दस, दस बटा दो पाँचवा, तो पांचवा पद क्या होगा अपना बीस। इसका मतलब माध्यिका या मध्यमान क्या आ जाएगा, ट्वेंटी आ जाएगा अपना। तो ये क्लियर आपको। व्यक्तिगत सीरीज यदि दी गई है तो व्यक्तिगत सीरीज में आपको क्या करना, आरोही या अवरोही क्रम में लिखना है सबसे पहले, चाहे आरोही में लिख दो चाहे अवरोही में। उसके बाद यहाँ पर नंबरिंग भी कर दें ताकि कोई गलत, गलती ना हो जाए। इसके बाद N plus one by two का फार्मूला लगाना। यदि पॉइंट में आते हैं जैसे कि अपने यहाँ पर आए थे, तो दोनों संख्याओं को जोड़कर जो पॉइंट में आया उनको जोड़कर दो से भाग कर देंगे, वो आंसर आएगा। यदि पॉइंट में नहीं आता है जैसे कि अपना यहाँ पर आया था, तो उसका सीधा आंसर हो जाएगा जो सामने दे रखा है वो, तो क्लियर। इसके बाद हम दूसरी सीरीज, हमारी दूसरी है डिस्क्रीट सीरीज या फिर खंडित श्रृंखला। खंडित श्रृंखला का फार्मूला एम ई माध्यिका से डिनोट करते हैं। N plus one by two वहाँ पद सेम वो का वो फार्मूला है, लेकिन इसमें अपने को संचयी आवर्ती ज्ञात करनी है, कम्युलेटिव सीरीज याद करनी है अपने को। वो कैसे होगी वो अब देखते हैं हम यहाँ पर। जैसे ये खंडित श्रृंखला है, आप देख पा रहे हैं खंडित श्रृंखला। आंसर क्वेश्चन कैसे पूछा जाएगा, समाजशास्त्र में छात्रों द्वारा प्राप्त अंकों का ब्यौरा निम्नानुसार है, इनकी माध्यिका बताओ। माध्यिका बताएंगे तो कैसे करेंगे, ये दो चीज़ें आपके पास दी हुई आएगी, ये एफ हो गया। अब इसको कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी हमें निकालनी है, संचयी आवृत्ति निकालनी है, तो हम कैसे निकालेंगे संचयी आवृत्ति, जैसे दो का दो लिख दिया, अब इसके बाद जोड़ते जाएंगे, दो प्लस तीन पाँच, पाँच और दस पंद्रह, पंद्रह और बारह सत्ताईस, सत्ताईस और तीन तीस और एक इकतीस और छः सैंतीस और चार इकतालीस, ये बन गई अपनी संचयी आवृत्ति। तो संचयी आवृत्ति का मतलब पहली संख्या लिखकर उसके बाद वाले इसमें जोड़ते जाएंगे और यहाँ लिखते जाएंगे। क्लियर। अब संचयी आवृत्ति अपनी सही बनी है नहीं बनी है कैसे पता चलेगा, इनको जोड़ लीजिए। यदि लास्ट ये संख्या है ये इसके जोड़ के बराबर आ रही है, इसका मतलब अपनी संचयी आवृत्ति सही है, अदरवाइज गलत हो सकती है, दोबारा चेक कीजिएगा। तो n कितना हो गया, n अपने पास 41। अब फार्मूला क्या रहता है, n प्लस वन बटा दोवां पद, यही था फार्मूला अपना। तो n कितना है 41, 41 प्लस टू, फोर्टी टू को दो से भाग करेंगे ट्वेंटी वन, तो इक्कीसवां पद देखना है अपना। अब संचयी आवृत्ति में आप इसमें 21 देखेंगे तो 15 में 21 नहीं है, <coughs> 27 में 21 है। ओके, तो 21 के साथ वाला मतलब मध्यमान इनमें से आएगा, फ्रीक्वेंसी में से नहीं आता कभी भी। तो 21 इक्कीस का मान सताईस में और सताईस के सामने वाली सीरीज में क्या है, थर्टी नाइन। इसका मतलब अपन आंसर क्या हो जाएगा, थर्टी नाइन। ये बहुत सिंपल है इसमें भी, क्योंकि इसमें सीधा आपको क्या करना है, एन प्लस वन बटा दो, फार्मूला वही दोनों सीरीज का फार्मूला एक है, कौन सी कौन सी का, व्यक्तिगत श्रृंखला का और खंडित श्रृंखला का। खंडित श्रृंखला में सिर्फ अपने को संचयी आवर्ती निकालनी है। संचयी का मतलब जोड़ जोड़ कर, संचय का मतलब जोड़ना, तो दो पहले लिख दिया, इसके बाद इनको जोड़ते जाओ और यहाँ लिखते जाओ एन, इसका टोटल हो जाएगा जो हम करेंगे, या लास्ट में जो अंक आएगा वो एन। अभी यहाँ पर लिखा तो इक्कीसवां पद आ गया। इक्कीसवां पद जब हम यहाँ पर देखेंगे तो कौन से में इक्कीसवां, पंद्रह में नहीं है, सत्ताईस में है, तो सत्ताईस के सामने वाला आंसर अपना थर्टी नाइन हो जाएगा। ये हमने यहाँ लिखा भी है नीचे, इक्कीस संचयी आवर्ती के सत्ताईस वाले में शामिल है, क्योंकि पंद्रह इक्कीस से कम है और इसलिए सत्ताईस वाले का मध्यांक थर्टी नाइन होगा। इस सीरीज में क्यों है, क्योंकि पंद्रह तो इक्कीस से कम है इसलिए इसमें नहीं हो सकता, सत्ताईस है इसमें इक्कीस शामिल है, तो इसके सामने वाला आंसर हो गया क्लियर। ये क्वेश्चन आपको हल करके देखना है। वेतन प्रति घंटा रुपयों में और मजदूरों की संख्या, क्वेश्चन इसी तरह से पूछे जाएंगे। ये फ्रीक्वेंसी होगी, अब इनका संचयी आवर्ती निकाल कर फिर इसके सामने जो भी एन प्लस वन मान आएगा उसके सामने वाला इनमें से आंसर हो जाएगा। इसके बाद जो तीसरी सीरीज है वो कंटिन्यूस सीरीज है, मतलब अखंडित श्रृंखला। कंटिन्यूस सीरीज का फॉर्मूला क्या रहेगा, एन बाई टू का ध्यान रखना, एन प्लस वन का इसमें कुछ नहीं करना है अपने को, एन बाई टू ही रहेगा इसमें। और फार्मूला माध्यिका रहेगा एल वन प्लस आई बटा F into M minus C. अब यहाँ पर आप देखो एम ई तो माध्यिका हो गया, एल वन का मतलब जो वर्गांतर आएगा उसमें जो न्यूनतम संख्या है कम है वो, जैसे पचास से सौ, सौ से दो सौ, इसके हिसाब से पचास से सौ में कम कौन सा है पचास, वो हम आगे आपको बता देंगे। वर्गांतर का मतलब इन वर्गों में अंतर कितना है, जैसे जीरो से दस, दस से बीस, तो इनमें अंतर कितने का हो गया दस का, उसको आई से डिनोट करेंगे। फ्रीक्वेंसी संचयी आवर्ती के सामने वाला आएगा, M M is equal to N by two, तो यहाँ आप एम भी लिख सकते हो और एन बाई टू भी लिख सकते हो। और सी है वो संचयी आवर्ती में एन बटा दो के ठीक ऊपर की संख्या होगी। ये हम आगे जब आप क्वेश्चन हल करेंगे तो आपको समझ आ जाएगा, सिर्फ आपको ये ध्यान रखना है। अखंडित श्रृंखला में माध्य का सूत्र क्या होगा, एल वन प्लस आई बटा F into M minus C. Okay, तो अब देखिए बहुत आसान रहेगा ये सवाल भी। ये एक अखंडित श्रृंखला है, ऊपर आप देख पा रहे हैं कंटिन्यूस सीरीज है ये। तो इसको जब हम हल करेंगे तो सवाल अपना आएगा, क्वेश्चन आएगा वो इस तरह से आएगा। ये प्राप्तांक हो गए, छात्रों की संख्या होगी, संचयी आवर्ती निकालेंगे। संचयी आवर्ती किस में निकलेगी, खंडित और अखंडित दोनों श्रृंखलाओं में निकलेगी, व्यक्तिगत श्रृंखला में संचयी आवर्ती नहीं निकलेगी। अब हमने एक दो तीन ये देखो है संचयी आवर्ती इससे निकलेगी, पहले एक आ गया, एक प्लस तीन चार आ गया, चार और दो छः, छः और छः बारह, बारह और तीन पंद्रह, पंद्रह और आठ तेईस और तेईस और चार सत्ताईस संचयी आवर्ती। इसका मतलब यदि आप इनको जोड़ोगे टोटल ट्वेंटी सेवन है और लास्ट में ट्वेंटी सेवन है, इसका मतलब आपकी संचयी आवर्ती सही बनी है। ओके, अब जो सबसे पहला काम हम करेंगे वो क्या करेंगे, ये फार्मूला रहेगा अपना। फार्मूला क्या रहेगा? एम ई माध्यिका बराबर होगा एल वन प्लस आई बटा F into N by two minus C, जो हमने पीछे लिखा था, वहाँ पर एम माइनस सी लिखा था, तो यहाँ पर हमने क्या लिखा है, एम माइनस सी की जगह एन बाई टू, ये देखिए एन बाई टू, तो M is equal to N by two, को दोनों में से कौन सा भी आप लिख सकते हो। एन ट्वेंटी सेवन है तो twenty seven by two thirteen point five, मतलब तेरह पॉइंट पाँच। अब हमें ये देखना है तेरह पॉइंट पाँच इसमें से किसमें है, देखिए एक चार छः बारह, बारह में तेरह पॉइंट पाँच नहीं है, पंद्रह में तेरह पॉइंट पाँच है, जैसे पिछले सवाल में हमने किया था। अब पंद्रह में तेरह पॉइंट पाँच है, इसका मतलब इसके सामने वाला एफ माना जाएगा और उसके सामने वाला वर्ग अंतराल माना जाएगा। चालीस से पचास इसमें एल वन, चालीस और पचास में कम कौन सा है, चालीस है, तो ये एल वन हो गया, थ्री एफ हो गया, इससे ठीक ऊपर वाला हमेशा ही सी माना जाएगा। तो अब हम देखो आगे ये सवाल जब हम हल कर रहे हैं तो आप यहाँ पर देखिएगा इस क्वेश्चन को हमने कैसे हल किया है। यहाँ पर सबसे पहले हमने लिख लिया सी कितना है अपने पास, बारह, ट्वेल्व है, देखिए एफ कितना है, तीन है, एल वन कितना है, चालीस, चालीस और पचास में से कम, एल का मतलब लोवेस्ट कौन सा है, चालीस है, तो हमने चालीस लिख दिया। आई इनमें अंतर कितना है, चालीस पचास पचास साठ साठ सत्तर, अंतर कितने का है, दस का है। एन कितना, ट्वेंटी सेवन। अब ये इस फार्मूले में फिट करना है अपने को, सारा सारी चीज़ें पॉइंट हमने लिख दिए। तो एल वन देखिए चालीस और ये आई कितना, अंतर कितने का है, दस बटा एफ कितना है अपना तीन, तो यहाँ पर हमने थ्री लिख दिया। एन बाई टू सत्ताईस बटा दो माइनस सी कितना है बारह। अब इसको हमने हल कर लिया, कैसे हल किया देखिए, चालीस प्लस दस बटा तीन और सत्ताईस को दो से भाग करेंगे तेरह पॉइंट पाँच माइनस बारह, तेरह पॉइंट पाँच में से जब हम बारह घटाएंगे तो कितना बचेगा वन पॉइंट फाइव। तो यहाँ पर देखिए चालीस दस multiply one point five by three. अब एक पॉइंट पाँच और तीन की दस की जब हम गुणा करेंगे तो कितना हो जाता है, आगे देखते देखिए यहाँ पर पंद्रह, चालीस प्लस पंद्रह बटा तीन बराबर कितना हो गया, चालीस प्लस पाँच पैंतालीस, ये अपना आंसर आ गया। अभी हम कैसे पता लगाएंगे भी अपना आंसर सही है कि नहीं, अपना आंसर कितना है फोर्टी फाइव। माध्यिका हमेशा इस वर्ग अंतराल इन दोनों के बीच में आएगी, चालीस और पचास के, मतलब बीच का मतलब ये नहीं है फोर्टी फाइव ही आएगा, यहाँ पर फोर्टी से अबो होगा और फिफ्टी से बिलो होगा इसका आंसर। तो अपना फोर्टी फाइव है, इसका मतलब सही है अपना आंसर। एक बार इसको फिर देखिएगा, खंडित श्रृंखला और अखंडित श्रृंखला में आपको संचयी आवृत्ति निकालनी है, कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी आपको निकालनी है, जो कि बड़ी सिंपल है। पहली सेम लिखकर आगे इसमें जोड़ते जाएंगे, एक और तीन चार और दो छः और छः बारह, इधर लिखते जाएंगे पंद्रह और आठ तेईस और चार सत्ताईस।
जब ये बन गया, इसके बाद एन बटा दो निकाल, बाकी सभी में तो हमने n plus one by two निकाला था, लेकिन अखंडित श्रृंखला में एन बाई टू निकालना है तो एन अपने पास कितना? ट्वेंटी सेवन बाई टू करेंगे तो कितना आ जाएगा? दो से भाग करेंगे इसको थर्टीन पॉइंट फाइव। अब हमें ये देखना है थर्टीन पॉइंट फाइव किसमें फिफ्टीन में है। इतने तक तो हमने खंडित श्रृंखला में भी किया था, हमने सीधा खंडित श्रृंखला में इसके सामने वाला आंसर मान लिया था, परंतु इसके सामने अपनी दिक्कत यह है कि दो आंसर दे रखे हैं, इसीलिए हमने आगे की प्रोसीजर करनी पड़ी। अब आपको क्या करना है, जो मान आया अपना, जैसे थर्टीन पॉइंट फाइव था वो किसमें आया, फिफ्टीन में आया, तो सी फिफ्टीन से ऊपर वाला होगा हमेशा ही, इसके सामने एफ और इनके सामने एल वन, जो सीरीज दे रखी है चालीस से पचास, तीस से चालीस, इसमें जो भी सामने आएगा उसमें जो कम से कम संख्या वो दे देंगे हम, तो यहाँ पर इसमें फिट कर देंगे। एल वन चालीस, आई अपने पास इनका अंतर होता है कितने कितने का अंतर है, बटा एफ अपने पास इसके सामने, यहाँ पर एफ का मतलब ये टोटल नहीं लिखना, ये ध्यान रखना है आपको। एफ का मतलब जो संचयी आवर्ती में अपने एकदम बिल्कुल सामने आया उसके सामने वाला जो अंक है वो एफ होगा फ्रीक्वेंसी, और सी एकदम ऊपर वाला, और इसमें फॉर्मूले के अंदर रखकर हम निकाल देंगे तो बड़ा सिंपल रहेगा ये। आप इनको एक बार करके देखिएगा, साथ साथ किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। ये क्वेश्चन भी आपको हल करके कमेंट बॉक्स में इसका आंसर डालना है। ये अखंडित श्रृंखला, अखंडित श्रृंखला की पहचान क्या होगी, यहाँ पर अंतर दिया हुआ मिलेगा आपको, सौ से पचास, दस से बीस, बीस से तीस, तीस से चालीस, इस हिसाब से, मतलब वो अखंडित श्रृंखला होगी। खंडित श्रृंखला क्या होगी, एफ दिया हुआ मिलेगा, यहाँ पर सीधी संख्या दे देंगे, बत्तीस, तैंतीस, चौंतीस, इस हिसाब से जो भी संख्या है वो दे देंगे। अखंडित श्रृंखला व्यक्तिगत श्रृंखला में कुछ नहीं देंगे, ऊपर संख्या दे देंगे, जैसे दस मजदूरों का, बीस मजदूरों का, इस हिसाब से। तो इस सवाल को आपको कमेंट बॉक्स में लिखकर डालना है। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।